हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme C20 के हैंगिंग प्रॉब्लम सॉल्यूशन के बारे में। लेटेस्ट यह डिवाइस अभी Realme की तरफ से लॉन्च किया गया है, मिड रेंज डिवाइस है। आप सबने हो सकता है इसको परचेस कर लिया होगा, फिर परचेस करने का सोच रहे होगे। तो वैसे मैं टॉपिक के बारे में सोच रहा था तो मुझे लगा कि भाई इस टॉपिक के ऊपर मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलने वाला है, क्योंकि वैसे लो बजट का फ़ोन है ये Realme की तरफ से, तो हो सकता है आप लोग को कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो। अगर आप लोग हेवी यूज़र्स है तो हो सकता है थोड़ा बहुत आप लोग के फ़ोन में प्रॉब्लम आ जाए हैंगिंग की, बट इसलिए मैंने सोचा है इस टॉपिक को पहले ही कवर कर दिया जाए जिसमें आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम ना आए। सो, आज हम बात करेंगे हैंगिंग प्रॉब्लम सॉल्यूशन के बारे में। मैं आप लोग कुछ यहाँ पे टिप्स बताने वाला हूँ जिसको फॉलो करके आप लोग अपने फ़ोन को हैंग होने से बचा सकते हैं, वो भी हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। अलग से मैं आप लोग को कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन रिकमेंड नहीं करूँगा। आप लोग को मैं डिफ़ॉल्ट के फीचर बताऊंगा, आप लोग उसको ध्यानपूर्वक देखिएगा। आप लोग के फ़ोन में हैंगिंग जैसी प्रॉब्लम दूर दूर तक नहीं आएगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सबसे पहले क्या बताऊं मैं आप लोग को, सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन को टाइम टू टाइम क्लीन करके रखते रहिएगा। जो फ़ोन मैनेजर रहता है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, इसको इस पर क्लिक करके आप लोग अपने फ़ोन को टाइम टू टाइम क्लीन करते रहिएगा, रैम वगैरह क्लीन करते रहिएगा, फ़ोन वगैरह को बूस्ट करते रहिएगा, क्योंकि अभी तो फीचर डिफ़ॉल्ट मिलता है तो आप लोग आराम से कर सकते हैं। और आप लोग ने एक चीज़ नोटिस किया रहेगा कि जब आप लोग अपने फ़ोन में डाटा ऑन करते हैं वैसे ही काफ़ी ज़्यादा हैंगिंग की प्रॉब्लम आप लोग को फेस करना पड़ता होगा। उस सिचुएशन में क्या होता है कि अपने आप हमारे फ़ोन में जो है प्ले स्टोर से या फिर ऐप मार्केट से ऑटोमेटिक ऐप्स जो है एप्लीकेशंस जो है अपडेट होना स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि एक तरफ आप लोग के एप्लीकेशंस अपडेट होने लगती है, एक तरफ आप लोग फ़ोन को यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से हैंगिंग की प्रॉब्लम अच्छे अच्छे फ़ोनों को भी आ जाती है। और Realme C20 में भी आप लोग इस टाइप की प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप लोग अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करिए, इसकी सेटिंग में चले जाना है आप लोग को प्ले स्टोर की, और जनरल पे क्लिक करें। यहाँ पे आप लोग को ऑटो अपडेट ऐप्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग को इसको डोंट ऑटो अपडेट्स करते रहिएगा। मैं आप लोग को ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोग एप्लीकेशंस को अपडेट ना करें, मैं आप लोग को बस ये बता रहा हूँ कि जब आप लोग अपने फ़ोन को यूज़ करें तो एक साथ आप लोग दो दो काम ना करें, मतलब एप्लीकेशंस भी अपडेट हो रहा है या फिर आप लोग फ़ोन को यूज़ भी कर रहे हैं, तो मैं आप लोग को ये बोलूँगा आप लोग मैनुअल तरीके से एप्लीकेशंस को अपडेट करते रहिएगा। आम तौर पे आप लोग अपडेट करते रहिएगा। जब आप लोग खाली पीली आप लोग का फ़ोन रिलैक्स कर रहा है उस टाइम पे फ़ोन को अपडेट मतलब जो है एप्लीकेशंस को अपडेट करते रहिएगा, जिसमें आप लोग के फ़ोन चलाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जो एप्लीकेशन आप लोग ज़्यादातर यूज़ करते रहते हैं टाइम टू टाइम उसको अपडेट भी करते रहिएगा। ऐप मार्केट में भी आप लोग को क्लिक करना है और यहाँ पे भी आप लोग को इसको जो है डू नॉट ऑटो अपडेट यहाँ पे कर देना। मी पे क्लिक करिए, सेटिंग में जाइए, इसकी ऑटो अपडेट है इसको डू नॉट ऑटो अपडेट्स यहाँ पे करते रहिएगा, ठीक है ना। इस टाइप का करना है आप लोग को। और जब भी आप लोग के फ़ोन में टाइम टू टाइम अपडेट आते रहते हैं आप लोग अपडेट करते रहिएगा।
खास करके सिक्योरिटी पेज लेवल के अपडेट जो सौ दो सौ एम बी के रहते हैं उनको करते रहिएगा। काफ़ी सारे बग्स फिक्स करते हैं यहाँ पे वो अपडेट्स और इम्प्रूवमेंट इम्प्रूव भी करते हैं आप लोग की फ़ोन की परफॉर्मेंस को, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। और जैसे आप लोग देखेंगे कि ज़्यादातर आप लोग क्या करिए, अपने फ़ोन में जो है रैम को थोड़ा कूल ही कूल ही रखिए। कूल करने का मतलब है आप लोग एक टाइम पे ज़्यादा कुछ वर्क ना करें, मतलब ये जो रैम है जैसे देख सकते कि आप लोग टाइम टू टाइम जैसे क्या करते हैं ना कि अगर आप लोग व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हैं तो आप लोग ने छोड़ दिया, उसको क्लीन करना भूल गए, आप लोग ऐसा ना करिए। जो चीज़ आप लोग एक टाइम पे यूज़ कर रहे हैं आप लोग सिर्फ उसी पे फोकस रखिए। दूसरा चीज़ आप लोग यूज़ करना है तो फिर से आप लोग उसको ओपन कर सकते हैं, बट बैकग्राउंड में काफ़ी सारी चीज़ें आप लोग एक साथ रन ना कराएं, इसमें लोड पड़ता है फ़ोन पे और हैंगिंग जैसी प्रॉब्लम आ जाती है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। और सबसे लास्ट ऑप्शन में ये बताऊंगा आप लोगों को कि फ़ोन में जो स्टोरेज रहता है उसको ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग खाली रखिए। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ आप लोग कि आप लोग अपना पर्सनल डाटा जो भी इम्पोर्टेंट डाटा है वो डिलीट कर दीजिए, जो भी यूज़लेस डाटा है आप लोग उसको डिलीट कर दीजिए, जो आप लोग यूज़ नहीं करते उसको डिलीट कर दीजिए। या फिर आप लोग अगर एसडी कार्ड यूज़ करते हैं तो हो सके जितना हो सके उतना डाटा आप लोग एसडी कार्ड में यूज़ करें। स्टोरेज को थोड़ा सा खाली ही रखिए, खाली रखने में आप लोग के फ़ोन में हैंगिंग जैसी प्रॉब्लम नहीं आएगी, अन्य कोई भी आप लोग के फ़ोन में प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जो एप्लीकेशंस आप लोग यूज़ करते हैं, जो आप लोग यूज़ करते हैं एप्लीकेशंस, उन्हीं को आप लोग अपने फ़ोन में रखिए। बाकी जो यूज़लेस एप्लीकेशंस है उनको आप लोग अनइंस्टॉल कर दीजिए, ठीक है ना। ये आप लोग को मैं रिकमेंड करूँगा और ये सब आप लोग करिए अपने फ़ोन में, आप लोग के फ़ोन में हैंगिंग जैसी प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगी। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखा होगा तो मैंने जो आप लोगों को टॉपिक्स बताए हैं, अगर आप लोग उसको फॉलो करते पूरा तो मैं आप लोगों को हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ कि आप लोग के फ़ोन में हैंगिंग जैसी प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगी। सो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.